नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले मैं आपका SIKSHA CITY पे बहुत बहुत स्वागत करना चाहूँगी। दोस्तों हम लोग आज आ गए हैं अपने एक नए वीडियो में और आप यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग बात करने वाले हैं 11 फरवरी को आपका जो SSC GD का एग्ज़ाम हुआ है उसमें दोनों शिफ्ट में किस प्रकार के क्वेश्चन आए हुए थे उसके बारे में चर्चा करेंगे। स्टार्ट करेंगे हम लोग सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन से और देखते जाएंगे क्या क्या क्वेश्चन दोनों शिफ्ट में मिला के पूछे गए हैं, ठीक है। और उसके अलावा दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। तो 2017 में मिस इंडिया कौन बनी, ये एक क्वेश्चन आया था सेकेंड शिफ्ट में। तो 2017 में मिस इंडिया मानुषी चिल्लर जो है वो बनी थी। दोस्तों आपको ये सारे क्वेश्चन ऑलरेडी पता चल ही गए होंगे, लेकिन इसका जो डिटेल एक्सप्लेनेशन है वो मैं आपको दूंगी। इससे रिलेटेड और क्या-क्या क्वेश्चन आपको और भी पूछे जा सकते हैं और इनका पूरा डिटेल जो है आपको पता होना चाहिए, क्योंकि जो पैटर्न है वो कनेक्टेड ही आता है, यानी कि अगर कोई एक क्वेश्चन आया तो उससे संबंधित ही अगली बार कुछ पूछ दिया जाता है, ठीक है। तो दोस्तों नेक्स्ट देख लेते हैं, नोटबंदी कब हुई थी ये पूछा गया है। तो नोटबंदी दोस्तों 8 नवंबर 2016 को हुई थी और उस टाइम पे आपके जो है बहुत सारे नोट बदलने का भी जो है एक चलन आ गया था। 500 और हज़ार के नोट जो है वो चलने भी बंद हो गए थे। बहुत सारी चीज़ें नोटबंदी के टाइम पे भी हुई थी और उससे पहले भी दोस्तों एक बार नोटबंदी एक बार और हुई थी। इस बार जो नोटबंदी हुई थी वो मोदी सरकार द्वारा भ्रष्टाचार और काला धन इन सबको ख़त्म करने के लिए हुआ था। और 1978 के टाइम पे भी एक बार नोटबंदी हुई थी, ठीक है। और उस टाइम पे भी दोस्तों आपके हज़ार के नोट भी बंद कर दिए गए थे और उस टाइम पे 5000 के भी नोट आया करते थे, वो सभी बंद कर दिए गए थे, ठीक है। इसके बाद पूछा गया था कि सबसे ऊंची मूर्ति किसकी बनी है। तो दोस्तों आपको पता होगा कि अभी बहुत ज़्यादा आपने पढ़ा होगा स्टैचू ऑफ यूनिटी जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति सबसे ऊंची मूर्ति बनी है और इस मूर्ति की जो लंबाई है वो 182 मीटर है, 182 मीटर है और इसको हम लोग लगभग 7 किलोमीटर की दूरी पर से भी देख सकते हैं, ठीक है। और बहुत सारे इसमें बहुत सारी टेक्निक भी यूज़ हुई हैं जो स्टैचू ऑफ यूनिटी है इसमें इसमें मॉकअप टेक्निक यूज़ हुई है और बहुत सारी अलग-अलग कंप्यूटर से कंट्रोलिंग भी इसमें करी गई है, बहुत सारी चीज़ें इसमें हुई हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों पूछा गया योजना आयोग का गठन कब हुआ है, ठीक है। दोस्तों योजना आयोग का गठन 1950 में हुआ था और ये जो योजना आयोग बनी थी ये भारत सरकार की एक संस्था थी और जिसमें कि जिसका मेन काम था पंचवर्षीय योजनाएं बनाना, ठीक है। क्या काम था इनका? मेन काम था पंचवर्षीय योजना बनाना। और उसके अलावा देखिए दोस्तों हमारी जो भारतीय अर्थव्यवस्था से क्वेश्चन आ रहे हैं वो आपको दोनों शिफ्ट में देखने के लिए मिले होंगे। तो भारतीय अर्थव्यवस्था से बहुत सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। पंचवर्षीय योजना से भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, उसको भी थोड़ा आप लोग ध्यान में रखिएगा। जैसे कि छठी पंचवर्षीय योजना जो है वो कब समाप्त समाप्त जो है करी गई थी। और आपका पूछा जा सकता है कि कांग्रेस सरकार के द्वारा जो लागू की गई थी छठी पंचवर्षीय योजना, उसकी अवधि क्या निश्चित की गई थी, ठीक है। तो दोस्तों कांग्रेस सरकार के द्वारा जो छठी पंचवर्षीय योजना लागू की गई थी उसकी अवधि 1980 से 1985 तक लागू करी गई थी, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे पंचवर्षीय योजना से सिर्फ आपके बहुत सारे क्वेश्चन भी बन सकते हैं, उसको भी एक बार देख लीजिएगा, मे भी ये आपको आगे पूछ दिया जाए। मैथ और रीजनिंग उठाने दोस्तों तो उसमें आपको एस आई सी आई से बहुत सारे क्वेश्चन आए हुए हैं, प्रॉफिट एंड लॉस से क्वेश्चन बने हैं, अनुपात समानुपात से भी क्वेश्चन आए हुए हैं, एवरेज से भी क्वेश्चन आए हुए थे, ब्लड रिलेशन से भी क्वेश्चन आए थे। इसका ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करिए दोस्तों, बहुत ही मतलब ये इसी टाइप के आपके आरपीएफ के भी एग्जाम में पूछे गए हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हो गए हैं सारे। इन पे आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकते हैं करते रहिए, ठीक है। हिंदी दोस्तों, जिन्होंने हिंदी लैंग्वेज चूज़ किया था उनके लिए शुद्ध वर्तनी से भी क्वेश्चन आए हुए थे और जन्मा लिखने के लिए था, उसको सही रूप से किस तरीके से पढ़ा जाए लिखा जाए, इस तरीके से ही क्वेश्चन आपके आए हुए थे। मनरेगा योजना कब बनी थी, ये भी एक क्वेश्चन आया था दोस्तों। मनरेगा योजना आपकी जो ये मनरेगा योजना का जो अधिनियम आया था दोस्तों, वो दो फरवरी 2006 को लागू किया गया था, ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद दोस्तों जो पहला चरण में चला था 2006 से 2007 में 27 राज्यों में और लगभग 200 जिलों में इसका क्रियान्वयन शुरू हो गया था। और, और भी जो है इसमें बहुत सारी मनरेगा योजना के अंतर्गत चीज़ें हैं, जैसे जो इस जो ये मनरेगा योजना का जो अधिनियम आया था इसमें बहुत सारे कानूनी गारंटी भी दी गई थी, ठीक है। और भी इसमें जॉब गारंटी कार्ड भी प्रोवाइड करवाया गया था, ठीक है। और इसमें ये भी था कि इसके अंतर्गत ये वैधानिक मान्यता थी कि पंद्रह दिन के अंदर व्यक्ति को रोजगार जो है मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार से मनरेगा में काफ़ी चीज़ें आई हुई थी। मानवाधिकार आयोग का गठन कब हुआ था, ये एक क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों। तो मानवाधिकार आयोग का गठन बारह अक्टूबर 1993 को हुआ था, ठीक है। तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग आपने पढ़ा होगा, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, और इसको 12 अक्टूबर 1993 में इसकी जो है इसका ये अधिनियम आया हुआ था और इसमें यही पूछा गया था। टीपू सुल्तान का युद्ध किससे हुआ था दोस्तों, ये एक क्वेश्चन आया हुआ था, इसका आंसर आप लोग बताएंगे मुझे, इसका आंसर आप लोग बताइएगा। वैसे मैं आपको बता दूं टीपू सुल्तान के बारे में आपको कुछ बेसिक चीज़ें जो पता होनी चाहिए। इसमें कौन, देखिए एक्चुअली ये क्वेश्चन कंप्लीट नहीं है, कौन से युद्ध किस युद्ध के बारे में पूछा गया है, ये भी आप क्वेश्चन भी अगर आपको पता हो तो आप डिटेल क्वेश्चन मुझे बता सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको टीपू सुल्तान की जो हिस्ट्री है थोड़ा बहुत वो बता देती हूँ कि इनका नाम अगर पूछा जाए दोस्तों तो टीपू सुल्तान का पूरा नाम सुल्तान फ़तेह अली खान साहब था, ठीक है। और टीपू सुल्तान जो है इनसे संबंधित बहुत सारी चीज़ें, जैसे पूछा जा सकता है आपको कि इनको शेर मैसूर क्यों कहा जाता है, ठीक है। दोस्तों इनको शेर मैसूर भी इसलिए कहा जाता है क्योंकि इन्होंने पंद्रह साल की उम्र में अपने पिता के साथ जंग में हिस्सा भी ले लिया था, ठीक है। और इन्होंने अट्ठारह वर्ष की उम्र में अंग्रेज़ों के विरुद्ध उनका जो पहला युद्ध हुआ था वो भी ये जीते थे, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं दोस्तों टीपू सुल्तान से संबंधित जो आपको मालूम होनी चाहिए, उस पर क्वेश्चन बहुत सारे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। और टीपू सुल्तान की जो मृत्यु हुई है दोस्तों वो सेवनटीन नाइन्टी नाइन में हुई है और उसमें जो है मैसूर की रक्षा के लिए एक युद्ध हुआ था, उसी दौरान उनकी मौत जो है हुई है, ठीक है। अमेरिका का संविधान कब लागू हुआ, एक ये क्वेश्चन आया हुआ है दोस्तों, तो अमेरिका का संविधान 1789 में लागू हुआ था, ठीक है। रियो ओलंपिक में सिल्वर मेडल किसने जीता था दोस्तों, यहाँ से आपके फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन स्टार्ट हो गए हैं। तो रियो ओलंपिक में सिल्वर मेडल पीवी सिंधु ने जीता हुआ था।
और 2016 में अगर पूछा होगा तो 2016 में जो आपका रियो ओलंपिक हुआ था उसमें पीवी सिंधु ने जो है सिल्वर मेडल जीता हुआ था, ठीक है। इसके बाद दोस्तों अर्थव्यवस्था में भारत का कौन सा स्थान है, ये एक क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों अर्थव्यवस्था में भारत का छठवां स्थान है, ठीक है, याद रखिएगा अर्थव्यवस्था में भारत का कौन सा स्थान स्थान है, छठवां स्थान है। और उसके अलावा दोस्तों फ्रांस जो है उस वो सातवें नंबर पे आ गया है, ठीक है, फ्रांस आपका सातवें नंबर पे आ चुका है। और ये जो आंकड़ा है ये 2017 में ही आया हुआ था दोस्तों, और इसी इसमें एक जीडीपी के अनुसार ही ये पूरा बनता है आंकड़ा, उसी हिसाब से स्थान जो है दिए जाते हैं, ठीक है। लाइट ऑफ एशिया नामक पुस्तक किसने लिखी है, तो एडमिन अर्नोल्ड ने दोस्तों लाइट ऑफ एशिया नामक बुक, बुक जो है लिखी हुई है, उसमें इन्होंने गौतम बुद्ध के बारे में उल्लेख करा हुआ है। और देखिए बौद्ध धर्म से भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चन दोस्तों आपके पूछे जा सकते हैं। मान लीजिए अगर आपको हिस्ट्री इसमें पूछ पूछ दिया जाए तो उसमें पूछा जा सकता है कि संस्थापक बौद्ध धर्म के कौन थे या गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ है, ऐसे नॉर्मल क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। और लाइट ऑफ एशिया किस जो है किसको हम लोग लाइट ऑफ एशिया के नाम से जानते हैं, तो महात्मा बुद्ध को ही हम लोग लाइट ऑफ एशिया के भी नाम से जानते हैं, ठीक है। बुद्ध जी का बचपन का नाम अक्सर कर बहुत ही आसान क्वेश्चन है तो पूछ दिया जाता है कभी कभी, ठीक है। और और भी ऐसे नॉर्मल क्वेश्चन जो है वो पूछ दिया सकते हैं। जीएसटी का पूरा नाम दोस्तों, ये रेलवे में भी क्वेश्चन आया हुआ था। जीएसटी का पूरा नाम गुड एंड सर्विस टैक्स है, ठीक है, याद रखिएगा। जीएसटी क्या है आपका, इसका नाम गुड एंड सर्विस टैक्स है। और इसमें इसके अंतर्गत अलग अलग कर कर जो है वो आता है, अलग अलग स्तर पे किस प्रकार से टैक्स लग रहे हैं उसका वो चीज़ें हैं इसमें, जैसे कि जो भी एक्साइज ड्यूटी पे टैक्स लगता है या जो सर्विस टैक्स लगता है, ये सारी चीज़ें जो है इसके अंतर्गत आती हैं। जीएसटी जीएसटी का फुल फॉर्म दोस्तों बार बार पूछा जा रहा है। जीएसटी का डिटेलिंग अच्छे से पढ़ लीजिए, ये भी हो सकता है कि अगले आपके अगर आगे एग्जाम है तो उसमें इसी से रिलेटेड कुछ और क्वेश्चन पूछ दे, ठीक है। इंग्लिश चैनल को पार करने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी, ये पूछा गया दोस्तों। तो इंग्लिश चैनल को पार करने वाली पहली भारतीय महिला का नाम है आरती साहा, ठीक है दोस्तों। ये एक बहुत ही प्रसिद्ध तैराक भी हैं और ये पहली ये भारतीय महिला बनी है जिन्होंने कि इंग्लिश चैनल जो है वो क्रॉस करा है, ठीक है। टेबल सॉल्ट दोस्तों, नॉर्मल सॉल्ट जो होता है हमारा, उसका रासायनिक नाम पूछा है। रासायनिक नाम ऐसे ही आसान आसान पूछे जाने, चाहे आप रेलवे का उठा लीजिए चाहे एसएससी का उठा लीजिए, आपको यही पूछा जाएगा, ठीक है। तो उस जो नॉर्मल नमक या टेबल सॉल्ट हम लोग नमक को ही बोल रहे हैं, तो उसमें सोडियम क्लोराइड होता है, ठीक है। तो सोडियम क्लोराइड का रासायनिक फॉर्मूला अगर मान लीजिए पूछता है तो आपका NaCl हो गया, सोडियम फॉर Na, और क्लोराइड को हम लोग Cl से डिनोट करते हैं। इसके देखिए आप वो फॉर्मूला लिखना आप तभी जान पाएंगे जब आपको उसका सिंबल याद होगा। उसका सिंबल याद कर लीजिए, वो बेहतर होगा, आप अच्छे से एग्जाम में सही ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। भारत का सबसे छोटा राज्य पूछा गया है दोस्तों, तो क्षेत्रफल के हिसाब से अगर हम लोग देखें तो भारत का सबसे छोटा राज्य गोवा है, ठीक है। इसका जो कंप्लीट क्षेत्रफल है वो दोस्तों तीन हज़ार सात सौ दो वर्ग किलोमीटर है। और जो है गोवा बाद में जो है एक पुर्तगाल का भी हिस्सा बन चुका है। और दोस्तों आपका सबसे छोटा अगर राज्य पूछा जाए तो गोवा क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे छोटा राज्य जो है आपका गोवा है, ठीक है। जिन जकुएस किस क्षेत्र से संबंधित है तो दार्शन शास्त्र या दार्शनिक हैं, ये दर्शन दार्शन शास्त्र से संबंधित हैं। इंडिया 2020 पुस्तक किसने लिखी है तो अब्दुल कलाम ने इंडिया 2020 बुक लिखी है। डीएनए का फुल फॉर्म पूछा जा रहा है दोस्तों, बायोलॉजी से यही सारे क्वेश्चन आ रहे हैं, बहुत आसान आसान क्वेश्चन एसएससी में पूछे गए हैं। तो डीएनए का full form deoxyribose nucleic acid है और आरएनए का अगर पूछ दिया है तो राइबोज न्यूक्लिक एसिड होता है, ठीक है। और एक चीज़ याद रखिएगा कि डीएनए में आपको और क्या क्या क्वेश्चन आ सकता है, जैसे पूछ दिया जाए कि अगर मान लीजिए डबल हेलिक्स मॉडल जो है वो किसने दिया है तो वॉटसन और क्रिक ने दिया है। इसमें जो आपके बहुत अलग अलग बेसिस जो डीएनए के स्ट्रक्चर में पाए जाते हैं उसको भी पढ़ लीजिएगा एक बार, ठीक है। जैसे एडेनिन, गुआनिन, थाइमिन, साइटोसिन, इसका भी नाम जो है आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद पूछा गया है दोस्तों कौन सा प्राथमिक उद्योग है, कुछ ऑप्शंस दिए हुए थे उसमें से प्राथमिक उद्योग कृषि था, ठीक है। तमिलनाडु का लोक नृत्य पूछा गया है तो तमिलनाडु का लोक नृत्य आपका भरतनाट्यम है। दोस्तों लोक नृत्य की और आ, किस राज्य का लोक नृत्य कौन सा है ये आपको याद रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। ज़्यादातर असम का पूछा जाता है और आपका आ, ये भरतनाट्यम वाला भी पूछा जाता है। जैसे असम में जो आपके लोक नृत्य होते हैं बहुत सारे, जैसे बिहू हो गया, बिहू ज़्यादातर आपका पूछा जाता है, ठीक है। तो बिहू असम से रिलेटेड है, ये सब याद रखिएगा आप, और ठीक है। और आपका अलग अलग जैसे महाराष्ट्र का आपका लावड़ी होता है, केरल का कथकली होता है, ठीक है। तो वो मेन मेन जो हमेशा से आप पढ़ते आ रहे हैं उसको पढ़ लीजिएगा। नर्मदा नदी का उद्गम कहाँ से है दोस्तों, तो नर्मदा नदी का उद्गम जो है वो अमरकंटक से है, ठीक है। पत्तियों का रंग हरा होने का क्या कारण है दोस्तों, तो पत्तियों का रंग हरा होने का कारण क्लोरोफिल होता है। क्लोरोफिल ही प्रकाश संश्लेषण में सहयोगी होता है, प्रकाश संश्लेषण क्लोरोफिल के कारण ही होता है। क्लोरोफिल में भी आपका पिगमेंट होता है क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट की वजह से पौधे प्रकाश संश्लेषण करते हैं और उसके बाद अपना भोजन कार्बोहाइड्रेट के फॉर्म में बनाते हैं। श्रीलंका के सिविल युद्ध का अंत कब हुआ दोस्तों, तो श्रीलंका का सिविल युद्ध या इसको हम लोग गृह युद्ध भी बोलते हैं हिंदी में, तो ये इसका युद्ध, इसका जो अंत हुआ है वो अट्ठारह मई 2009 में हुआ है, ठीक है। और ये दोस्तों ये एक पूरा श्रीलंकाई सरकार और एक अलगवादी गुट था, उनके बीच में ये युद्ध चल रहा था, ठीक है। और बहुत ज़्यादा टाइम तक ये चला है, लगभग तीस महीना शायद ऐसे करके चला हुआ है, बहुत ज़्यादा टाइम तक ये चला है और इसका फिर अंत हुआ है अट्ठारह मई दो हज़ार नौ में, ठीक है। उसके बाद दोस्तों पूछा गया पित्रा टेक्निक कौन सी बिल्डिंग से कौन सी बिल्डिंग बनी है, तो ताजमहल जो है वो पित्रा टेक्निक से बना है। पित्रा दोस्तों ये एक एक मतलब ऐसा पूरा चित्र बनाने का और उसका उसको फिटिंग करने का और उस पर पॉलिशिंग करने का एक टेक्निक होता है, उसके लिए स्पेसिफिक टाइप का पत्थर जो है वो यूज़ किया जाता है। इसको हम लोग पित्रा को हम लोग सजावटी कला भी कहते हैं, तो वो है ये, ठीक है। इसमें स्पेसिफिक टाइप के बहुत अच्छे अच्छे पत्थर यूज़ किया जाते हैं, तो यही टेक्निक यूज़ हुई है ताजमहल को भी बनाने के लिए, ठीक है। अप्रोप्रिएट का सिनोनिम्स पूछा गया था दोस्तों, अगर इंग्लिश आपने सेलेक्ट किया तो इसमें ये भी क्वेश्चन आया हुआ है। लावड़ी जो है जो नृत्य है वो किस राज्य से संबंधित है, तो महाराष्ट्र से संबंधित, अभी मैंने आपको बताया, उसको अच्छे से पढ़ लीजिए। संविधान के किस भाग में मानवाधिकार दिया गया है, तो तीसरे भाग में संविधान के मानवाधिकार जो है वो दिया गया है, ठीक है। याद रखिएगा ये किस में दिया गया है, हाँ, मानवाधिकार संविधान के तीसरे भाग में। संविधान से संबंधित दोस्तों आपको इस चैनल पे बहुत सारे और भी अलग-अलग वीडियोस मैंने प्रोवाइड करवाए हुए हैं, आप देख सकते हैं। इंद्र का पर्यायवाची पूछा गया है, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट आपका हिंदी में अगर हम लोग जाएँ तो पर्यायवाची और आपके विलोम ये सारे और शुद्ध वर्तनी ये सब अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों आज हमने देखा किस प्रकार के दोनों शिफ्ट में क्वेश्चन आए हुए थे और मैंने आपको साथ में एक्स्ट्रा डिटेलिंग भी दे दी है। अगर आपको और भी मैंने बहुत सारे आरपीएफ के भी एग्जाम के रिव्यू एनालिसिस करे हुए हैं, आप उसमें जाकर के देख सकते हैं। और बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। और आपको जो भी दोस्तों चैनल पे मैं पढ़ाती हूँ उसका मैं आपको वीडियो उसको उसका जो पीडीएफ है वो ज़रूर टेलीग्राम ग्रुप पे प्रोवाइड करवा देती हूँ। At the rate SIKSHA CITY आप टेलीग्राम ग्रुप सर्च करें और उसको ज्वाइन करें, आपके लिए बहुत बेनिफिट हो, उसका होगा दोस्तों। इसमें कोई भी आपको कहीं से भी ऐसा वो वाला नहीं है कि जो पढ़ाती हूँ मैं उसी का मैं आपको वहाँ पे प्रोवाइड करवा देती हूँ पीडीएफ, ठीक है। सिंपल और अच्छे नोट्स आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक कि आपके एग्जाम के लिए all the best and thanks for watching.